आज बनाएंगे बहुत ही स्वादिष्ट आलू पालक पनीर पराठा। चलिए बनाते हैं। सबसे पहले आटा तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने लगभग 100 ग्राम पालक ली है। इसे साफ़ पानी से तीन से चार बार धो लिया है। दो उबले आलू लिए हैं, नमक लिया है, दो कप गेहूं का आटा लिया है। पालक को दो मिनट तक बॉईल करेंगे। आलू को कद्दूकस कर लेंगे। पालक को बॉईल कर लिया है। इसे ठंडे पानी में डालेंगे। ठंडा होने के बाद इसे पीस लेंगे। पालक पीस लिया है। अब आटे में कद्दूकस किया हुआ आलू डालेंगे। एक टीस्पून नमक डालेंगे। आटे में आलू को अच्छे से मिक्स करेंगे। अब पिसे हुए पालक को आटे में थोड़ा थोड़ा डालकर सॉफ्ट आटा गूंथेंगे। आटा सॉफ्ट बनाने से स्टफिंग डालकर बेलने में आसानी होगी, पराठा फटेगा नहीं। पहले इसी पिसे हुए पालक से ही आटा गूँथेंगे। इतने पालक से सॉफ्ट आटा नहीं बनता है तो थोड़ा पानी यूज़ कर सकते हैं। आटा बनकर तैयार है। इसमें थोड़ा ऑयल लगाकर पाँच मिनट तक ढककर रखेंगे। अब स्टफिंग तैयार करेंगे। 250 ग्राम पनीर मैंने कद्दूकस कर लिया है। इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। दो तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। नमक डालेंगे। आटे में भी नमक डाला है, उसे देखते हुए एक टीस्पून से भी कम नमक डालेंगे। आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, आधा टीस्पून जीरा पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर डालकर पनीर में अच्छे से मिक्स करेंगे। ये मिक्स हो गया है। अब पराठे बनाएंगे। नॉर्मल रोटी से बड़ा आटा लेंगे, उसका गोल पेड़ा बनाएंगे। थोड़ा सूखा आटा लगाकर हथेली के बराबर बेल लेंगे। इसमें दो चम्मच पनीर की स्टफिंग रखेंगे। किनारों को मिलाते हुए इसे बंद करेंगे। हल्के से हाथ में गोल घुमाएंगे और चकले में रखकर हाथ से ही हल्का हल्का दबाकर फैलाएंगे, जिससे स्टफिंग बराबर फैल जाएगी। अब सूखा आटा लगाकर हल्के हाथों से बेलन की हेल्प से पराठा बेल लेंगे। ये पराठा बन गया है, बिल्कुल परफेक्ट बना है। एक और बना लेते हैं। रोटी के साइज से बड़ा आटा लेंगे। सूखा आटा लगाकर हथेली के बराबर रोटी बनाएंगे। रोटी साइड से पतली करेंगे। दो चम्मच पनीर की स्टफिंग लेंगे। एक साइड से प्लेट्स बनाते हुए गोल पेड़ा बना लेंगे। बीच में बचा हुआ आटा वहीं पर हल्के हाथ से दबा देंगे। रोटी के किनारे पतले नहीं बने होंगे तो यहाँ पर आटा ज़्यादा बचेगा, उसे ऊपर से थोड़ा निकाल सकते हैं। अब सूखा आटा लगाकर हल्के हाथ से दबाकर स्टफिंग फैलाएंगे। अब बेलन की हेल्प से हल्के हाथ से बेल लेंगे।
ये बहुत अच्छा पराठा बनकर तैयार है। अब सारे पराठे तवे पर सेक लेंगे। हल्के गरम तवे पर घी डालकर फैलाएंगे। पराठा तवे पर रखेंगे। किनारे थोड़ा ऊपर उठा लेंगे। ऊपर की साइड थोड़ी सूखने लगे तो थोड़ा घी लगाएंगे। अब पलटेंगे। पराठे पर गोल्डन स्पॉट आने तक सेकेंगे। पराठा सिक चुका है, इसे अब निकाल देंगे। ऐसे ही सारे पराठे सेक लेंगे। आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। कमेंट में बताएं रेसिपी कैसी लगी। तब तक खुश रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।